हेलो दोस्तों स्वागत है आपका फ्रेंड स्टडी सर्किल चैनल में। दोस्तों आज हम चलते हैं अगले पार्ट में। ALLAHABAD HIGH COURT RO/ARO के लिए WORD POWER की जो पार्ट चल रही है उसके अगले WORD POWER में चलते हैं अगले पार्ट में। इसके पहले वाले पार्ट से यदि स्टार्ट आपने नहीं किया है और यहाँ ही से आपने वीडियो को देखना शुरू किया है तो पहले पार्ट से देखिए, इसमें सारे मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपको WORD POWER तैयार करवाए जा रहे हैं। और ये UPSC और SSC exams के लिए जहाँ से इंग्लिश पोर्शन रहता है उन सभी के लिए ये हेल्पफुल होगा। पहला वर्ड है appalling. A double P A double L I N G, appalling means होता है डरावना। अब इसे लर्न करने का जो तरीका है वो या तो आप सेंटेंस बनाकर लर्न कीजिए या फिर किसी ट्रिक विधि द्वारा इसको लर्न कीजिए, लेकिन सेंटेंस बना के यदि आप इसे लर्न करते हैं तो आसानी से भी याद हो जाता है। तो अपालिंग हमेशा डरावना ये वर्ड यूज़ होता है और इसे आफुल या फिर टेरिबल इसका सिनोनिम्स होता है। अब इसे लर्न करने के लिए जैसे 12 बजे रात को घूमना बहुत अपालिंग होता है, यानी कि डरावना होता है, तो सिंपली इसको इस सेंटेंस के थ्रू याद कर लेंगे या फिर आप अपने द्वारा भी सेंटेंस बना के इसे लर्न कर सकते हैं। और दोस्तों इस मीनिंग को कंप्लीट लर्न रहना चाहिए क्योंकि कभी-कभी मीनिंग में गलती दे देता है, जैसे A P A double L I N G दे देगा तो आपको समझ नहीं आएगा। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान देंगे। A double P A double L I N G appalling होता है, यानी कि डरावना। अगला वर्ड है अपीज। अपीज मीन्स होता है शांत करना या फिर मनाना या फिर राजी करना। तो आप इसका पहले सिनोनिम्स देख लीजिए, परसुएड, कॉक्स और कमेमोरेट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। और लर्न करने जो ट्रिक हमने डाला है वो ये है, एपी पीकर ईज फील किया जाता है, यानी आपको ड्रिंक पता है, कोल्ड ड्रिंक एक आती है एप्पी फिज। ये इमेज यदि आपको लर्न हो जाएगा, ये तो सभी लोग पीते हैं, आपको पता होगा, कोल्ड ड्रिंक है, तो इससे आप उस चीज़ को कनेक्ट करके याद कर सकते हैं, यानी कि एप्पी पीकर ईज फील किया जाता है, यानी शांत फील किया जाता है। तो अपीज मीन्स होता है शांत करना या मनाना, और सिनोनिम्स परसुएट, कॉक्स और कमेमोरेट। अगला वर्ड है असेंट। असेंट मीन्स होता है अनुमति देना, और इसकी सिनोनिम्स की बात करें तो प्रेफरेंस और सैंक्शन। और इसे लर्न करने के लिए जैसे इंडिया में सेंट चलाने का असेंट मिल गया, यानी अनुमति मिल गई। अब सेंट क्या होता है, तो जैसे हमारे देश में रुपए का सबसे छोटा मात्रक पैसा होता है, उसी तरह डॉलर को यदि हम लोग सबसे छोटा देखेंगे तो उसे सेंट में कन्वर्ट करते हैं, यानी 100 सेंट इक्वल टू 1 डॉलर हो जाता है।
आप इस इमेज को देख सकते हैं, यानी कि इस सेंट को चलाने के लिए यहाँ पे तो सी एन टी स्पेलिंग होगा, लेकिन वहाँ पे हमको असेंट याद करना है, केवल कनेक्ट करना है। तो असेंट मीन्स अनुमति देना, यानी कि इसको चलाने के लिए भारत में अनुमति मिल गई है, तो असेंट मीन्स होगा आपका अनुमति। तो A double S E N T assent means अनुमति देना और प्रेफरेंस सैंक्शन इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। असर्ट तो सिंपल मीनिंग है, असर्ट मीन्स होता है जोर देना, तो इसके लिए आप क्लेम इसका सिनोनिम्स हो जाता है। तो असर्ट और क्लेम याद कर सकते हैं, इसको किसी ट्रिक की ज़रूरत नहीं है, असर्ट सबको पता होना चाहिए, असर्ट मीन्स होता है जोर देना। अब बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में ये पूछा जाते हैं ऑडेसियस, या फिर बोल्ड भी पूछ देता है। तो ऑडेसियस मीन्स होता है साहसी। अब इसे बहुत ही सिंपली वर्ड में, हम सिंपली सेंटेंस में इसे लर्न कर सकते हैं, जैसे हमारे देश के सैनिक ऑडेसियस होते हैं, यानी कि साहसी होते हैं और निडर होते हैं। तो साहसी और निडर एक ही बात हुआ। तो बोल्ड और करेजियस जो होगा इसका सिनोनिम्स हो जाएगा। स्पेलिंग पे आप ध्यान देंगे, A U D A C I O U S, तो आप इस पे विशेष रूप से ध्यान देंगे स्पेलिंग जो होगा, क्योंकि इसमें मिसपेल्ड में पूछ देता है, तो इस वजह से आपको इस पे भी ध्यान देना है। यदि आपके पास कोई और तरीका है लर्न करने का तो याद कर सकते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट वर्ड में आता है ऑडेसियस साहसी। अगला वर्ड है आर्टिकुलेट। आर्टिकुलेट मीन्स होता है स्पष्ट व्यक्त करना, यानी कि क्लियर, अपेरेंट, एक्सप्लिसिट, लूसिड, ये सारे इसके सिनोनिम्स होते हैं। और यहाँ पे हमें इसे लर्न कैसे करेंगे, जैसे आर्टिकुलेट है तो अपने आर्ट से आर्टिकुलेट कर दो, यानी कि अपने आर्ट से उस चीज़ को स्पष्ट व्यक्त कर दो। तो आर्ट से आर्ट याद करेंगे, आर्टिकुलेट, आर्ट से आर्ट हो गया और आर्टिकुलेट कर दिया, अपने कला से उस चीज़ को स्पष्ट व्यक्त कर दिया। तो सिंपली आप इसे लर्न कर सकते हैं। आर्टिकुलेट मीन्स होता है स्पष्ट करना, क्लियर, अपरेंट, एक्सप्लिसिट, लूसिड, इन सब के सिनोनिम्स हो जाते हैं। अब ऐसा नहीं, कोई ज़रूरी नहीं कि यही आपसे पूछे, आपसे पूछ देगा कि एक्सप्लिसिट का क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि स्पष्ट व्यक्त करना या फिर व्यक्त करना क्लियर हो जाएगा। तो सिनोनिम्स में आर्टिकुलेट भी दे सकता है ऑप्शन में, तो आप आर्टिकुलेट पे टिक कर सकते हैं। आपको एम्बिगुअस इसके पहले पार्ट में मैंने करवाया था, जिसमें होता है अस्पष्ट, तो इसका एंटोनिम्स भी हो जाएगा, इस चीज़ को ध्यान देंगे। तो इसमें सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी कवर हो जाएंगे यदि आप लर्न करते हैं तो। अगला वर्ड है बैरन। बैरन मीन्स होता है बंजर। अब बंजर क्या होता है आपको पता होना चाहिए, कोई जो भूमि उपजाऊ नहीं होती है उसे हम लोग बंजर भूमि बोलते हैं या फिर बंजर बोलते हैं। तो उसे सिनोनिम्स में देखेंगे तो अनप्रोडक्टिव या अनफर्टाइल, इनफर्टाइल इसका सिनोनिम्स हो जाता है। और सिंपली इसे याद करने के लिए कोई ट्रिक जरूरी नहीं है। बैरन यानी कि ये बैरन मीन्स होता है बंजर, यानी अनप्रोडक्टिव, इनफर्टाइल।
कुछ मीनिंग्स ऐसे होते हैं जिन्हें आपको ट्रिक या फिर किसी चीज़ में दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, सिंपली याद हो जाते हैं एक बार पढ़ेंगे तो। अगला वर्ड है बेनिडिक्शन। बेनिडिक्शन मीन्स होता है आशीर्वाद, यानी ब्लेसिंग। तो इसको सेंटेंस में हम लोग यूज कैसे करेंगे? गॉड का बेनिडिक्शन सभी पर बना रहता है, यानी कि भगवान का जो आशीर्वाद है वो सभी लोगों पे बना रहता है। इसे हम बेनिडिक्शन को इस तरह से लर्न कर सकते हैं। गॉड का बेनिडिक्शन, और स्पेलिंग पे ध्यान देंगे, B E N E D I C T I O N, benediction. या फिर आप अपने सेंटेंस में भी इसे यूज कर सकते हैं, जैसे माँ बाप का अपने बच्चों पे आशीर्वाद बना रहता है, तो वो भी इस तरह से बेनिडिक्शन, आप आशीर्वाद को इस तरह से लर्न कर सकते हैं। ये मीनिंग तो आपको बहुत आराम से याद हो जाएगा। बेनिफैक्टर, बेनिफैक्टर मीन्स होता है उपकारी या फिर दान देने वाला, जो दूसरों की हेल्प करता हो उसे हम लोग बेनिफैक्टर बोलते हैं। इसका सिनोनिम्स होता है बेनिवोलेंट। तो B E N E F A C T O R, factor के आगे बेनी लगा देंगे, बी ई एन ई, तो इतने से आप लोग लर्न कर सकते हैं। वैसे भी लर्न नहीं होता है तो सेंटेंस में हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। हीरो सोनू सूद भारत के बेनिफैक्टर मैन है, सिंपली याद हो जाएगा हमेशा के लिए। या फिर बेनिवोलेंट भी हैं, तो ये सिनोनिम्स हो जाएगा इसका, और बेनिफैक्टर ये भी एक दूसरे के सिनोनिम्स हो जाएंगे और बड़े आराम से इसे हम लोग लर्न कर सकते हैं। तो स्पेलिंग भी लिखते रहिएगा। जो वर्ड आपको कंफ्यूज लगे उसको लिख कर आप लोग अपने सेंटेंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है जो मैं सेंटेंस बना रहा हूँ उसी को लर्न करें, आप अपने सेंटेंस में भी बनाकर उसे याद कर सकते हैं। अगला वर्ड है बीमोन। बीमोन मीन्स होता है शोक करना। अब कोई ऐसी घटना घट जाती है जिससे किसी की मान लीजिए मृत्यु हो जाती है या फिर कुछ ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जिससे मन दुखी हो जाता है, तो शोक व्यक्त करना पड़ता है। शोक ऑटोमेटिक ये सारी चीज़ें फीलिंग्स उत्पन्न हो जाती हैं। तो इसे सिंपली इसी वर्ड से हम लोग याद कर सकते हैं। बीमोन है तो मौन होकर बीमोन करते हैं, यानी कि शांत होकर शोक व्यक्त करते हैं। कोई शोर तो थोड़ी नहीं करेगा, कोई भी शोर शराबा कोई नहीं करेगा, तो यानी मौन हो जाता है। तो मौन से आप एम ओ ए एन से ही मौन बना लेंगे, बी मौन यानी कि शोक व्यक्त करना। बी मौन मीन्स होता है शोक, शोक करना या फिर शोक व्यक्त करना। तो ये दस इंपॉर्टेंट आज के पार्ट के रहे और इसके दो पार्ट करवा दिए गए हैं। तो यानी कि आज हमारा तीस WORD POWER कंप्लीट हो गया और उनके सिनोनिम्स तो काउंट नहीं हो रहे हैं, लेकिन स्पेशली केवल WORD POWER की बात करें तो तीस टोटल हो चुके हैं। और ऐसे ही पार्ट चलता रहेगा, जितने भी इंपॉर्टेंट हैं उन सभी को कंप्लीट करवाया जाएगा। जो आर ओ आर ओ जो वैकेंसी आने वाली है उसके लिए आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा।
आपको 10 मिनट के अंदर ये 10 WORD POWER बड़े आराम से याद हो जाएंगे। और कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही दिन पूरा तीन पार्ट देखें, आप एक एक दिन या फिर सुबह शाम करके एक एक पार्ट को सुबह एक पार्ट को शाम मेडिसिन के रूप में भी देखेंगे तो भी आपको बड़े आराम से लर्न हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा रहा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। जो भी आपके फ्रेंड होंगे उन लोगों को भी शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.